नमस्कार दोस्तों दोस्तों Edu teria, देखिए Edu teria की तरफ से आपका वस्तुनिष्ठ samany adhyyan book निकाला गया है। इसमें आपका 7500 प्लस आपको MCQ देखने को मिलेगा और यह आपका Edu teria का बुक है। इसमें आज हम देखने वाले हैं सेट नंबर 12। इसके पहले का 11 सेट अपलोड है, आप उसको नहीं देखें तो देखिएगा, आपका रिवीजन होगा। और इसका जो है पूरा प्लेलिस्ट जो है बना हुआ है, आप जब चाहें तब इसका रिवीजन के तौर पर वीडियो देख सकते हैं। आज हम देखेंगे सेट नंबर 12 और सेट नंबर 13। बोला कि बोस आइंस्टीन, बोस आइंस्टीन कंडेंसेट की गति जो है ऊर्जा होती है, गतिज ऊर्जा होती है, कंडेंसेट की गतिज ऊर्जा होती है। तो ये आपको हो जाएगा अत्यधिक निम्न होता है, ऑप्शन नंबर जो है पहले का ए सही होगा। वैद्युत आवेश को भंडारित करने के लिए प्रयुक्त उपकरण को कहते हैं क्या? प्रयुक्त उपकरण को क्या कहते हैं? इसको जो है हम संधारित्र कहते हैं। क्या कहते हैं? संधारित्र। ऑप्शन नंबर दूसरे का बी होगा। बोला कि गीली चादर को धूप में फैलाने से शीघ्रता से सूख जाती है क्योंकि, तो ये आपको हो जाएगा वाष्पीकरण की दर बढ़ जाती है। वाष्पीकरण की दर जो है दोस्तों बढ़ जाती है, ऑप्शन नंबर तीसरे का ए सही होगा। निम्नलिखित में से कौन सी गैस जल में घुलने पर अम्लीय विलयन बनाती है? अम्लीय विलयन बनाती है, तो इसका आंसर आपको हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है चौथे का बी सही होगा, कार्बन डाइऑक्साइड। बोले कार्बनिक यौगिकों की सजातीय श्रेणी में दो क्रमागत सदस्यों के मध्य समूह का अंतर होगा। इसका आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, याद रखिएगा। बोला कि जस्ता धातु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से क्रिया करके कौन सी गैस निष्कासित करती है? कौन सी गैस निष्कासित करती है? तो इसका आंसर आपको हो जाएगा हाइड्रोजन होगा। क्या होगा आंसर? हाइड्रोजन, ऑप्शन नंबर 6 का जो है सी होगा। बोला कि एथिलीन डाइब्रो है ना, एथिलीन डाइब्रोमाइड को पेट्रोल में मिलाने पर क्या होता है? पेट्रोल में मिलाने पर क्या होता है? तो यह आपको हो जाएगा यह लेड ऑक्साइड के विलोपन में सहायक होता है। यह लेड ऑक्साइड के विलोपन में सहायक होता है, ऑप्शन नंबर 7 का बी होगा। निम्न में से कहाँ पित्त द्वारा वसा का पायसीकरण अर्थात इमल्सीकरण होता है? पायसीकरण अर्थात इमल्सीकरण होता है, तो ये आपका यकृत में होगा। क्या होगा आंसर? यकृत में, ऑप्शन नंबर 8 का सी सही होगा। बोला कि अर्धसूत्री विभाजन के फलस्वरूप समजात गुणसूत्रों के मध्य खंडों का आदान प्रदान कहलाता है क्या?
तो इसका आंसर हो जाएगा परगमन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है नाइन का ए सही आंसर होगा, परगमन। आते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे। बोला कि छोटी आंत से निकलने वाला कौन सा हार्मोन आंतरीय रस तथा अग्न्याशयी रस के स्राव को नियंत्रित करता है? तो ये आपको हो जाएगा सेक्रेटिन होगा। क्या होगा answer? Secretin, option number C होगा। अंतराली संयोजी ऊतक जोड़ता है, अंतराली संयोजी ऊतक जोड़ता है। देखिए आवरण को, है ना, आवरण को पेशियों से जोड़ता है। ऑप्शन नंबर जो है ग्यारह का ए सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ट्राइक्लो ट्राइक्लोसन बैक्टीरिया और सूक्ष्मजीव प्रतिरोधी एजेंट है और यह मानव शरीर के डैश को प्रभावित करता है। मानव शरीर के डैश को प्रभावित करता है तो ये आपको तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है। ऑप्शन नंबर बारह का ए सही होगा। हृदय चक्र एक चक्रीय प्रक्रम है जो पाया जाता है किसमें? यह आपको कहाँ पर देखने को मिलता है? तो ये आपको हो जाएगा एक धड़कन में। क्या होगा आंसर? तेरह का जो है ए सही उत्तर होगा, एक धड़कन में। बोला कि जैव आवर्धन से तात्पर्य है, जैव आवर्धन से तात्पर्य है। इसका आंसर आपका हो जाएगा चौदह का देखेंगे तो बी सही होगा। बोला कि उत्तरोत्तर पोषण स्तरों के जीवों में पीड़ का लिखा गया है पीड़कनाशियों की मात्रा का बढ़ना, है ना, पीड़कनाशी की मात्रा का बढ़ना। तो चौदह का आंसर आप देखेंगे तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। नेक्स्ट है कि अनावृत्ति बीजियों में पत्रकलिका द्वारा वर्धी प्रजनन किसमें देखा जाता है? वर्धी प्रजनन जो है किसमें देखने को मिलता है? तो ये आपको हो जाएगा साइकस होगा। क्या होगा answer? Cycas, option number C. बोला कि अशोक को विश्व महान सम्राटों में श्रेष्ठ इसलिए माना जाता है क्योंकि, आंसर हो जाएगा उसने नैतिकता के उच्चतम आदर्शों द्वारा शासन किया था। तो ऑप्शन नंबर जो है सोलह का बी सही आंसर होगा। बोला कि चोल शासक राजराज प्रथम ने तंजौर के बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया था। यह मंदिर किस देवता को समर्पित है? यह मंदिर जो है किस देवता को समर्पित है? तो ये आपको देखेंगे तो आपका शिव देवता को समर्पित है। ऑप्शन नंबर सत्रह का ए सही आंसर होगा, शिव देवता। बोला कि मिस्र में पुरातन यहाँ पर लिखा गया है कि मम्मियों में, है ना, मम्मियों में धमनियाँ किसके उचित परीक्षण के लिए, परीक्षण के कारण जो है अक्षुण्य पाई जाती हैं, अक्षुण्य जो है पाई जाती हैं। आंसर हो जाएगा प्रत्यास्थ तंतु के कारण, प्रत्यास्थ तंतु के कारण आंसर जो है अठारह का सी सही होगा। नेक्स्ट है दिए गए कथनों पर विचार कीजिए और उपयुक्त कथन किसके संदर्भ में सही है। देखिए यहाँ पर देखेंगे तो बोला कि उन्हें, यानी यहाँ पर आंसर जो है आपका कृष्णदेव राय प्रथम, कृष्णदेव राय हो जाएगा, कृष्णदेव राय। बोला कि उन्हें आंध्र भोज की उपाधि जो है दिया गया है। उनके दरबार में आठ प्रसिद्ध तेलुगु कवि थे। उन्होंने नागलपुरम नामक नगर की स्थापना की। उन्होंने एक महाकाव्य यानी अमुक्त माल्याद, अमुक्त माल्याद की रचना किया था कृष्णदेव राय ने। तो ये सब आप क्वेश्चन याद रखिएगा। अलाउद्दीन खिलजी के समय गयासुद्दीन तुगलक कहाँ का राज्यपाल था? जो आपका गयासुद्दीन तुगलक था कहाँ का राज्यपाल था? तो ये पंजाब का राज्यपाल था। कहाँ का? पंजाब का। ऑप्शन नंबर डी होगा। किस सिख धर्म गुरु ने तरन तारन साहिब की स्थापना की थी? तरन तारन साहिब की स्थापना किया था। आंसर होगा Guru Arjun Dev. Guru Arjun Dev option number B सही होगा। देखिए बोला कि अवध में हुए एका आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? आंसर हो जाएगा 22 का ऑप्शन नंबर सी होगा, लगान का नगद में परिवर्तन। लगान का नगद में परिवर्तन ऑप्शन नंबर सी होगा। है क्वेश्चन नंबर 23, बोला कि निम्न में से किस साहित्य कृति के कुछ अंश अढ़ाई दिन का झोपड़ा नामक वास्तुकृति से मिलते हैं? वास्तुकृति से मिलते हैं। तो ये आपको हो जाएगा हरिकेली नाटक हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है 23 का सी सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए जब सी आर दास कांग्रेस के अध्यक्ष बने तब वे जेल में थे, सही है। और अठारह सौ चौरानवे में अल्फ्रेड वेब कांग्रेस के अध्यक्ष थे। तो देखिए दो और चार आपका जो है सही उत्तर होगा। भारत श्रमजीवी नामक मासिक पत्रिका का प्रकाशन किसने किया था? मासिक पत्रिका का प्रकाशन आप देखेंगे तो ये आपका शशिपाद बनर्जी के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर जो है 25 का ए सही आंसर होगा। फ्रेजर आयोग का संबंध निम्नलिखित में से किससे था? देखिए फ्रेजर आयोग का संबंध आप देखेंगे तो आपका पुलिस सुधार से संबंधित है। ऑप्शन नंबर 26 का ए सही आंसर होगा। आगे प्रश्न है, बोला कि अलीपुर षड्यंत्र केस में अरविंद घोष का बचाव निम्न में से किसने किया था? निम्न में से किसके द्वारा किया गया था? तो चितरंजन दास के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर 27 का ए सही आंसर होगा, चितरंजन दास। अच्छे से याद रखिएगा। अब यहाँ पर देखिए 28 नंबर मिलान करके बताना है। चलिए इसको मिलाते हैं अच्छे तरीके से। अब यहाँ पर दोस्तों आप चाहें तो वीडियो रोक करके भी मिला सकते हैं। बोला कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम महिला है ना, प्रथम महिला की बात करते हैं तो ये है सरोजिनी नायडू हैं। जलियांवाला बाग हत्याकांड के समय भारत का वायसराय की बात करते हैं तो ये हो जाएंगे लॉर्ड चैम्सफोर्ड। 1935 में स्थापित संघीय न्यायालय के प्रमुख यानी प्रथम मुख्य न्यायाधीश की बात करते हैं तो ये हैं आपके सर मोरिस ग्वायर हो जाएंगे। और अठारह सौ बयासी में गठित इंडियन एजुकेशन कमीशन का अध्यक्ष जो है डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर। तो ऑप्शन नंबर बी चार एक दो तीन आपका सही होगा।
अगला है, निम्नलिखित को कालक्रमानुसार लिखिए। इनमें से आपको कालक्रमानुसार लिख करके बताना है। देखिए, नौजवान भारत सभा की स्थापना हुआ था, उसके बाद आपका रानी गिडालो को आजीवन कारावास हुआ था, फिर आपका प्रांतीय स्वायत्तता अधिनियम और नौसेना विद्रोह। तो एक दो तीन चार आपका जो है सही आंसर होगा। अखिल भारतीय किसान महासभा सर्वप्रथम कहाँ आयोजित की गई थी? ये कहाँ पर किया गया था? तो ये आप देखेंगे तो लखनऊ में किया गया था। ऑप्शन नंबर थर्टी का सी सही आंसर होगा, लखनऊ। निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। प्रसिद्ध स्थान और नदी दिया गया है। देखिए इसमें आप देखेंगे तो आपका पंढरपुर जो है आपका चंद्र चंद्रभागा सही है और तिरुचिरापल्ली की बात करते हैं तो कावेरी। ऑप्शन नंबर ए जो है सही उत्तर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है सुमिलित नहीं, यानी हमारा इसमें गलत क्या है? देखिए देपसा दर्रा की बात करते हैं, देपसा तो जम्मू कश्मीर ये गलत हो जाएगा। बाकी रोहतांग दर्रा जो है हिमाचल प्रदेश। माना की बात करते हैं तो आपका उत्तराखंड, नाथुला जो है आपका सिक्किम। अब बात कर लेते हैं हम देपसा दर्रा के बारे में। देखिए देपसा दर्रा की बात करते हैं तो ये आपको हिमाचल प्रदेश में देखने को मिलता है दोस्तों, हिमाचल प्रदेश में। तो ये सब आप अच्छे से याद रखिएगा। बोला कि मालना घाटी निम्नलिखित में से किस राज्य में अवस्थित है? मालना घाटी तो दोस्तों ये आपको कहाँ पर देखने को मिलता है? देखिए तैंतीस का सही आंसर देखेंगे तो आपको हिमाचल प्रदेश में देखने को मिलता है, ऑप्शन नंबर बी होगा। बोला कि ओजस डेल सलाडो ज्वालामुखी शिखर निम्नलिखित में से किस देश से संबंधित है? किस देश से संबंध रखता है? तो ये हो जाएगा चिली से। क्या होगा आंसर? चिली। ऑप्शन नंबर जो है बी सही आंसर होगा, चिली हो जाएगा। बोला कि संघीय प्रणाली का निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण भारतीय राजनीतिक प्रणाली में नहीं पाया जाता है? नहीं पाया जाता है। देखिए दोहरी नागरिकता होगा। क्या होगा आंसर? दोहरी नागरिकता हो जाएगा, ऑप्शन नंबर पैंतीस का ए होगा। सफलतापूर्वक कार्य करने हेतु पंचायत को पूरे सहयोग के लिए किसकी जरूरत पड़ती है? किसकी जरूरत पड़ती है? तो देखिए छत्तीस का आंसर देखेंगे तो आपका स्थानीय जनता होगा। क्या होगा आंसर? स्थानीय जनता। ऑप्शन नंबर जो है छत्तीस का ए सही आंसर होगा। भारत के संविधान का भाग यहाँ पर देखेंगे तो आपका हो जाएगा भाग चौदह संबंधित है किससे? देखिए भाग चौदह जो है दोस्तों आप देखेंगे संघ और राज्यों के अधीन सेवाएं हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सैंतीस का देखेंगे तो बी जो है सही उत्तर होगा। निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में से भारत में मौलिक कर्तव्य कौन सा है? तो देखिए बोला कि हमारी मिलीजुली संस्कृति की समृद्ध विरासत को संरक्षित करना व महत्व प्रदान करना। ऑप्शन नंबर जो है अड़तीस का बी सही होगा। भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक किसके लिए मुख्य लेखाकार तथा परीक्षक के रूप में कार्य करता है?
तो ये आपको हो जाएगा संघ तथा राज्य सरकार हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है थर्टी नाइन का देखेंगे तो सी सही होगा। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं, यानी हमारा इसमें गलत क्या है? देखिए, मूल अधिकारों की रक्षा उच्चतम न्यायालय द्वारा जो है अनुच्छेद दो सौ छब्बीस आपका गलत हो जाएगा। बाकी राष्ट्रपति की पदावधि की बात करते हैं अनुच्छेद छप्पन, राज्यपाल का शपथ की बात करते हैं तो अनुच्छेद एक सौ उनसठ, कृषि तथा पशुपालन में सुधार की बात करते हैं तो अनुच्छेद अड़तालीस आपका सही दिया गया है। दोस्तों ये आपका अनुच्छेद बत्तीस होना हो जाना चाहिए, अनुच्छेद बत्तीस थर्टी टू। निम्न में से कौन से एक जो है प्रक्षेपण वाहन तकनीक नहीं है? देखिए प्रक्षेपण वाहन तकनीक दोस्तों नहीं है तो एम एस एल बी दोस्तों नहीं है, बाकी G S L B, A S L B, P S L B सब आपका जो है दोस्तों सही दिया गया है। आगे हमारा है कि मुंडारी नृत्य का संबंध किस भारतीय राज्य से है? किस भारतीय राज्य से है? तो यह आपका हो जाएगा झारखंड से है। किससे? झारखंड। निम्न में से किस समूह के सभी चारों देश जी ट्वेंटी के सदस्य हैं? जी ट्वेंटी के सदस्य हैं। तो देखिए ये आपको हो जाएगा अर्जेंटीना, मैक्सिको, दक्षिण अफ्रीका और तुर्की। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। बोला कि बधाई लोकगीत उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र का प्रसिद्ध लोकगीत है? लोकगीत है बताइएगा। तो ये आपका पूर्वांचल होगा। क्या होगा आंसर दोस्तों? पूर्वांचल जो है सही हो जाएगा। बोला कि सिल्वर फाइबर क्रांति का संबंध किससे है? सिल्वर फाइबर क्रांति का संबंध आप देखेंगे तो ये आपको हो जाएगा कपास से है। किससे? कपास, ऑप्शन नंबर डी होगा। बोला कि मूंगा रेशम भारत के किस राज्य से संबंधित है? मूंगा रेशम भारत के किस राज्य से संबंधित है? तो इसका आंसर क्या होगा? देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा असम राज्य से संबंध रखता है, ए जो है सही होगा। बोला कि अर्थ आवर प्रोग्राम कब शुरू किया गया था? अर्थ आवर प्रोग्राम कब शुरू किया गया था? तो ये आपका दो हज़ार सात में किया गया था, दो हज़ार सात में किया गया था, ऑप्शन नंबर सी होगा। विशेष आहरण अधिकार एस डी आर की सुविधा किसमें उपलब्ध है? किसमें उपलब्ध है? तो ये आपका I S F, I माफ कीजिएगा I am F हो जाएगा, I am F, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे अधिक जनसमूह का प्रतिनिधित्व करता है? प्रतिनिधित्व करता है तो ये आपका पूर्वी एशिया होगा। क्या होगा आंसर? पूर्वी एशिया, ऑप्शन नंबर ए। पर्यावरण पर्यावरण निम्नलिखित में से किस किससे नहीं बनता है? देखिए कृत्रिम घटकों से नहीं, बाकी जीवित घटकों से, भू आकृतिक घटकों से और अजैव घटकों से। तो ये सब आप अच्छे से याद रखिएगा। अब हम देखेंगे सेट नंबर तेरह और इसको भी आपको अच्छे से देखना है। बोला किस प्रकार का तत्व उष्मा एवं विद्युत का कुचालक है? उष्मा एवं विद्युत का कुचालक है।
क्या होगा इसका आंसर? देखिए इसका सही आंसर आप देखेंगे तो आपका गैर धातु हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही होगा, गैर धातु। बोला किसी गैस को द्रव में बदलने के लिए कौन सी स्थिति सबसे अनुकूल है? कौन सी स्थिति सबसे अनुकूल है? तो यह आपको हो जाएगा उच्च दबाव कम तापमान, उच्च दबाव कम तापमान, ऑप्शन नंबर ए होगा। प्रतिचुंबकीय पदार्थ की चुंबकीय प्रकृति कैसी होती है? तो ये आपका हो जाएगा आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा, ऋणात्मक जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा, आप अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोला कि जैव सुरक्षा पर कार्टाजेना प्रोटोकॉल का मुख्य उद्देश्य क्या है? देखिए जीवित संशोधित जीवों के सुरक्षित संचालन और उपयोग के लिए नियम और प्रतिक्रियाएं यानी प्रक्रियाएं स्थापित करना, ऑप्शन नंबर जो है फोर्थ का डी सही होगा। निम्नलिखित में से कौन सा पदविन्यास और हास हास समान चालकता के क्रम में किया गया है? देखिए पांचवें का आंसर देखेंगे तो आपका चांद, चांदी, तांबा, एल्यूमिनियम और इस्पात, ऑप्शन नंबर जो है पांचवें का आपका डी सही होगा। मतलब कि पॉलीथीन, पॉलीथीन ग्लाइकॉल का उपयोग किस प्रकार के अपमार्जकों के निर्माण में होता है? अपमार्जकों के निर्माण में होता है। ये आपका हो जाएगा अन अनआयनिक अपमार्जक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है सिक्स का देखेंगे तो सी होगा। बोला कि अणुओं की गतिज ऊर्जा का बढ़ता हुआ क्रम, अणुओं की गतिज ऊर्जा का बढ़ता हुआ क्रम आप देखेंगे तो ठोस द्रव्य और गैस, ठोस सॉरी ठोस द्रव्य गैस, ऑप्शन नंबर सेवन का ए होगा। बोला कि नर में शुक्राणु शुक्राणु जनन का नियमन किसके द्वारा किया जाता है? किसके द्वारा होता है? ये आपको हो जाएगा एंड्रोजन होगा। क्या होगा answer? Androgen, option number B. Influenza का विषाणु है, इन्फ्लुएंजा का विषाणु है तो आर्थोमिक्सो विषाणु हो जाएगा, ऑप्शन नंबर नाइन का ए सही आंसर होगा। वह औषधि जिसका प्रयोग अवसाद के नियंत्रण के साथ साथ अति तनाव के नियंत्रण में होता है वो कहलाती है क्या? उसको जो है हम इक्वेनिल कहते हैं। क्या कहते हैं? इक्वेनिल, ऑप्शन नंबर डी। जठर निरोधक पेप्टाइड का कार्य होता है, पेप्टाइड का कार्य होता है। देखिए जठर स्रावण की गतिशीलता को रोकना, जठर स्रावण की गतिशीलता को रोकना, ऑप्शन नंबर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस ऊतक में पुनर्ध्रुवण की अत्यधिक क्षमता पाई जाती है? आंसर हो जाएगा उपकला ऊतक में हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है बारह का ए होगा। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया का अंतिम उत्पाद है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया का अंतिम उत्पाद है।
आंसर हो जाएगा ऑक्सीजन होगा। क्या होगा आंसर? ऑक्सीजन, ऑप्शन नंबर तेरह का सी होगा। लेकिन लैंगिक जनन का उत्पाद सामान्यतः उत्पन्न करता है, सामान्यतः जो है आपका उत्पन्न करता है। तो नए आनुवांशिक युग्म जिससे विभिन्नताएं आती हैं, विभिन्नताएं आती हैं, ऑप्शन नंबर आपका सी सही होगा। ग्रहणी की उपकला द्वारा स्रावित कोलेस्ट लिखा गया है कोलेस्ट कोलिस्टोकोनिन नामक जठरा जठरांत्रीय हार्मोन क्रमशः किन अंगों को उनके स्रावों का विसर्जन करने के लिए सक्रिय करते हैं? विसर्जन करने के लिए जो है सक्रिय करते हैं। तो ये आपका अग्न्याशय और पित्ताशय होगा। अग्न्याशय और पित्ताशय ऑप्शन नंबर पंद्रह का ए होगा। मेगास्थनीज के अनुसार मौर्यकालीन समाज में स्त्रियों की दशा के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? इसमें आपका सही क्या है? देखिए सही के बारे में पूछ रहा है। देखिए सत्ताधारी वर्ग में बहुविवाह का बढ़ता प्रचलन और सम्राट सम्राट के अंगरक्षकों के रूप में उनकी नियुक्ति और विधवा विवाह की अनुमति। तो ऑप्शन नंबर एक दो तीन यानी ऑप्शन नंबर बी एक दो तीन आपका सही है। दक्षिणी भारत में सर्वप्रथम एक विस्तृत साम्राज्य का निर्माण किसने किया है? विस्तृत साम्राज्य का निर्माण देखेंगे तो ये चोल के द्वारा किया गया है। सत्रह का ऑप्शन नंबर जो है ए सही आंसर होगा, चोल। किस वेद में प्राचीन वैदिक युग की सभ्यता के बारे में सूचना दी गई है? सूचना दी गई है तो ये आपका ऋग्वेद हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है अठारह का ए सही आंसर होगा, ऋग्वेद। बोला कि गोल गुंबद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसमें पूछ रहा है कथन सही नहीं यानी हमारा गलत क्या है। उन्नीस का, तो उन्नीस का देखेंगे दोस्तों तो आपका केवल दो यानी यह गुंबद आदिल शाही राजवंश के संस्थापक यूसुफ आदिल शाह का मकबरा है जो कि गलत हो जाएगा। बाकी जो सही उसको देख लेते हैं। जैसे देखिए गोल गुंबद कर्नाटक के बीजापुर जिले में स्थित है। इस गुंबद का निर्माण गहरे स्लेटी रंग के बेसाल्ट पत्थर से किया गया है। यह विश्व का दूसरा सबसे बड़ा मकबरा है, ठीक है, याद रखिएगा। अपनी शक्ति को समेकित करने के बाद बलबन ने कौन सी भव्य उपाधि धारण की थी? बलबन ने कौन सी भव्य उपाधि धारण किया था? तो देखिए ट्वेंटी का देखेंगे तो आपका जिल इलाही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है सी होगा। निम्नलिखित में से किस पुस्तक को दारा शिकोह ने लिखा था? किस पुस्तक को दारा शिकोह ने लिखा था? तो आपका मजमा उल बहरीन होगा, Majma ul Bahrain, option number B. Rani Rudrama Devi का संबंध किस वंश से था? किस वंश से था? ये आपका काकतीय होगा। क्या होगा answer? Kakatiya, option number B. Bharat के किस भाग में आसफजाही राजवंश के निजामों का शासन था? तो ये आपका दक्कन प्रांत होगा। क्या होगा आंसर? दक्कन प्रांत, ऑप्शन नंबर सी होगा। बोला कि यांडबू यांडाबू की संधि के परिणाम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए अंग्रेजों को 10 लाख पाउंड स्टर्लिंग का मुआवजा देने का वादा किया गया था और ब्रिटिश व्यापारियों को सुरक्षा की गारंटी देने का दावा किया गया था। तो ऑप्शन नंबर जो है आपका सी होगा, दो और तीन। बोला कि प्रथम भारतीय किसान स्कूल की स्थापना किसने किया था?
तो ये आपका एन जी रंगा के द्वारा किया गया था, ऑप्शन नंबर जो है 25 का ए होगा। वेल्लोर का सिपाही विद्रोह किस वर्ष हुआ था? वेल्लोर का सिपाही विद्रोह जो है कौन से वर्ष में हुआ था? तो ये आपका 1806 में हुआ था, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो 26 का डी सही होगा। अगला कि हंटर कमीशन की रिपोर्ट को किसने पन्ने दर पन्ने निर्लज्ज सरकारी लिपापोती की संज्ञा दी थी? तो ये आपको हो जाएगा option number A, Mahatma Gandhi सही होगा। शेर शाह ने अपने संपूर्ण साम्राज्य को कितने सरकारों में विभाजित किया था? कितने सरकारों में विभाजित किया था? तो सैंतालीस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही होगा, सैंतालीस। निम्न में से कौन बिहार के प्रथम लोकायुक्त थे? बिहार के प्रथम लोकायुक्त थे तो ये हो जाएंगे वासुदेव सोहोनी, वासुदेव सोहोनी। अगला कि मुंडा जनजाति की खुटकट्टी व्यवस्था को ब्रिटिश सरकार द्वारा कब मान्यता प्रदान की गई थी? कब मान्यता प्रदान किया गया था? तो ये आपका 1903 होगा। क्या होगा आंसर? वर्ष 1903, ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित उच्चावच आकृतियों पर ध्यान दीजिए। उपयुक्त उच्चावच आकृतियों पर पश्चिम से पूरब की ओर बढ़ते हुए सही क्रम बताइए। देखिए सही क्रम देखेंगे तो आपका महादेव पर्वत श्रृंखला होगा, मैकाल पर्वत श्रृंखला होगा, फिर छोटा नागपुर पठार और खासी की पहाड़ियाँ। तो ऑप्शन नंबर जो है ए सही आंसर होगा। बोला कि क्षोभ सीमा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं, यानी हमारा गलत क्या है? देखिए यह क्षोभ मंडल और ओजोन मंडल को अलग करता है, जो कि गलत हो जाएगा। बाकी यहाँ तापमान लगभग स्थिर रहता है। इसकी मोटाई जो है एक से लेकर के डेढ़ किलोमीटर तक पाई जाती है और इसकी निचली सीमा पर जो है जेट हवाएं चलती हैं। निम्नलिखित द्वीपों को उनके क्षेत्रफल के अनुसार अवरोही क्रम में लगाइए। देखिए ग्रीनलैंड, न्यूगिनी, बोर्नियो, मेडागास्कर। तो ऑप्शन नंबर जो है थर्टी थ्री का सी सही होगा। यदि सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी एक चौथाई कम कर दी जाए तो सबसे अधिक संभावना किस बात की होगी? देखिए सबसे अधिक संभावनाएं देखेंगे तो हमारे वर्ष की अवधि जो है कम हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर जो है चौंतीस का सी सही होगा। चौवालीसवें संशोधन के पश्चात राष्ट्रपति को निम्नलिखित परिस्थितियों में राष्ट्रीय आपातकाल घोषित करने का अधिकार प्राप्त है। तो युद्ध, बाह्य आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह से उत्पन्न परिस्थिति। ऑप्शन नंबर जो है पैंतीस का सी सही आंसर होगा। इनमें से किसने कहा भारतीय न्यायपालिका विलासी मुकदमे बाजी से ग्रसित है? तो ये कथन है एन वी रमना का है, ऑप्शन नंबर सी होगा। Pakistan and the partition of India पुस्तक के लेखक कौन है?
तो ये है doctor Bhimrao Ambedkar, option number A सही होगा। निम्नलिखित में से किस अधिनियम के तहत लॉर्ड कार्निवालिस को अपनी काउंसिल के फैसले को रद्द करने का अधिकार मिला है? तो ये आपको सत्रह सौ छियासी का एक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। सर्वोच्च न्यायालय ने निजता के अधिकार को अनुच्छेद 21 में वर्णित ने जीवन के अधिकार मौलिक अधिकार का भाग माना है। इस मुद्दे पर निर्णय देने वाली संवैधानिक पीठ के अध्यक्ष कौन थे? तो देखिए इसका ऑप्शन देखेंगे तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जे एस खेहर हो जाएगा, option number J S Khehar, option number C. उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या की वृद्धि करने की शक्ति जो है किसके पास है? तो ये है संसद के पास है। किसके पास? संसद के पास। निम्न में से कौन हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक नहीं है? तो लिखा गया है अलापना दोस्तों नहीं है, बाकी ध्रुपद है, गजल है और ठुमरी है। अगला कि माधु माथुरी है ना, माथुरी लोक नृत्य किस राज्य में प्रचलित है? तो ये आपका है तेलंगाना में, ऑप्शन नंबर सी होगा। भारत में नैनो मिशन की शुरुआत कब की गई है? देखिए नैनो मिशन की शुरुआत देखेंगे तो आपका 2007 में किया गया है। कब किया गया है? 2007 में। हेमकुंड साहिब गुरुद्वारा किस राज्य में स्थित है? तो यह आपको कहाँ पर देखने को मिलता है? तो ये आपको देखने को मिलता है 44 का देखेंगे तो उत्तराखंड में देखने को मिलता है, ऑप्शन नंबर सी होगा उत्तराखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोला कि अंतर्राष्ट्रीय प्रकाश दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय प्रकाश दिवस जो है हम 16 मई को मनाते हैं। कब मनाते हैं? 16 मई को, option number B. Microsoft Excel में वर्कबुक निम्न में से किसका एक संग्रह होता है? किसका एक जो है संग्रह होता है? तो वर्कशीट्स होगा। क्या होगा? Option number C. सार्वजनिक ऋण पर प्राप्त ब्याज किसका भाग है? तो यह हो जाएगा सरकार द्वारा अंतरण भुगतान होगा, ऑप्शन नंबर जो है बी होगा। मांग का एक रुपया कम करने वाला प्रस्ताव क्या कहलाता है? तो यह आपको हो जाएगा प्रति, है ना, प्रति कटौती हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। निम्न में से कौन सा चट्टान में यांत्रिक उपलक्ष्य का परिणाम नहीं है? देखिए चट्टानों का महीन कणों में विखंडन होकर नीचे गिरना, ऑप्शन नंबर जो है उनचास का सी सही होगा। भारत में ई अवशिष्ट प्रबंधन के लिए कानून कब से लागू है? तो ये आपका है 2011 से, ऑप्शन नंबर ए। कुछ वन लाइनर फॉर्म में दिया गया है, जैसे महत्वपूर्ण अभिलेख जो कि इसको देखना बहुत ज़्यादा जरूरी है। देखिए हाथी गुफा अभिलेख की बात करते हैं तो कलिंग नरेश खारवेल शासक हैं। जूनागढ़ अभिलेख की बात करते हैं तो रुद्रदामन। ऐहोल अभिलेख की बात करते हैं तो पुलकेशिन द्वितीय। मंदसौर अभिलेख की बात करते हैं तो नरेश यशोवर्मन। नासिक अभिलेख जो है आपका गौतमी बलश्री। और भीतरी अभिलेख की बात करते हैं तो स्कंदगुप्त। तो ये सब देखिए आप अच्छे से याद रखिएगा। अगला हमारा जो सेट होने वाला है सेट नंबर चौदह और सेट नंबर पंद्रह देखेंगे। चलिए आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।